कोई भी कंपनी को किस दिन कितना प्रॉफिट आया, कितना लॉस आया, कितने कर्मचारी हैं, क्या है, ये छुपा ही नहीं सकता है। कोई लिमिट नहीं है। कभी भी कंपनी कोई गलत काम करेगी तो मालिक को कुछ नहीं होगा। औकात से बाहर मत कूदो सरकार। Private limited kya hota hai? आप देखते हो किसी कंपनी के आगे लिखा होगा लिमिटेड, किसी के आगे लिखता है प्राइवेट लिमिटेड, लिखता है पीवीटी एलटीडी लिमिटेड लिखता है। कोई कुछ भी नहीं लिखता, हम कुछ भी नहीं लिखते, केवल khan gs research centre नहीं तो सबका अलग अलग होता है। ओपीसी वन पर्सन कंपनी, ये भी एक कंपनी होती है यहाँ पर। तो जितने जितनी कंपनी क्या लिखते हैं पीवीटी एलटीडी या प्राइवेट लिमिटेड, इसमें एक फायदा होता है तो एक लॉस भी होता है। इसमें फायदा ये होता है कि जैसे मान के चलिए हमने कोई कंपनी खोला और हमने उसको प्रोपराइटरशिप बना दिया। प्रोपराइटर का मतलब था सिंगल मालिक, और इसमें कहीं लिमिटेड नहीं लगा है, यानी हमारे ऊपर सरकार बिना लिमिटेड कूच सकती है, हमको उठा के जेल डाल देगी, छापा मार देगी, कुछ कर देगी, कोई लिमिट नहीं है। लेकिन प्राइवेट लिमिटेड में सरकार की क्या है, लिमिट है। औकात से बाहर मत कूदो सरकार, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो लिमिटेड में यहां यहां पर दो लोग होते हैं, एक कंपनी के मालिक होते हैं और एक कंपनी के कर्म संचालक होते हैं। क्या होते हैं? संचालक। मालिक जो होते हैं वो शेयर होल्डर होते हैं। क्या होते हैं? Share holder. और कर्मचारी जो होते हैं काम करते हैं। सीईओ मेन काम करेगा, सीटीओ टेक्निकल संभालेगा, सीएफओ बैलेंस शीट संभालेगा। तो इसमें सारी चीजें अलग अलग होती हैं। समझ में आ गया कि नहीं आएगा? कभी भी कंपनी कोई गलत काम करेगी तो ये लोग पकड़ाएंगे, मालिक को कुछ नहीं होगा। और यहां मालिक भी वही है, संचालक भी वही है, ए टू जेड वही है। ये सब चीजों को हम लोग माइक्रो इकोनॉमी में देखते हैं। आप खेती करते हैं तो उसमें पूंजी चाहिए, बीज बोने के लिए, खाद डालने के लिए, पानी डालने के लिए, कटिया करने के लिए क्या चाहिए? पूंजी। पूंजी के अलावा भूमि चाहिए कि गमला में गेहूं बोएंगे, वो भी जो भूमि लेगा यहाँ पर, तो भूमि चाहिए कि नहीं चाहिए? श्रमिक चाहिए और उद्यमी चाहिए। अमूमन जिसका खेत होता है वही उद्यमी हो जाता है और वही क्या हो जाता है? श्रमिक हो जाता है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? वो क्या हो जाता है? प्रोपराइटर हो जाता है। पब्लिक लिमिटेड बना के क्या खेती कीजिएगा? दुनिया में जो भी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड लिखती है, ये सारी की सारी company MCA, ministry of corporate affair, MCA में रजिस्टर्ड होती है। कोई भी कंपनी को किस दिन कितना प्रॉफिट आया, कितना लॉस आया, कितने कर्मचारी हैं, क्या है, ये छुपा ही नहीं सकता है। आप जाके एमसीए के साइट पे क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। कंपनी का मालिक कौन है, क्या है, क्या नहीं है। हमारा नाम जब खोज रहा था सब ना, तो एमसीए के साइट पे जाके खोज रहा था सर, khan sir का असली नाम क्या है, क्योंकि एमसीए साइट पे मिल जाता मेरा असली नाम क्या है। ओकरा पते नहीं कि हम प्राइवेट लिमिटेड बनीबे नहीं किए <laughs> वहां मिलिए नहीं रहा, khan gs research centre मिल रहा था, लोग सोच रहा खोज वहां से। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? आगे बढ़े।
बहुत फ़ायदा होता है प्राइवेट लिमिटेड का। बाहर की कंपनी कभी भी प्रोपराइटर में कोई आपको इंटरेस्ट नहीं दिखाएगी, क्योंकि आप अकेला मालिक। और प्राइवेट लिमिटेड बना देंगे ना तो लोग आपके पार्टनर बनेंगे भागीदारी बनेंगे। और आपको क्या करेंगे, आपको मान के चलिए आपको आइडिया है बिज़नेस का, लेकिन पैसे नहीं है। तो आपने अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना दिया तो किसी दूसरे से भी कहिएगा तुम हमको 10 करोड़ दो ना, हम तुमको दो परसेंट, पाँच परसेंट शेयर दे देंगे। तो देखेगा कि आपके दो परसेंट शेयर की वैल्यू ठीक है कि नहीं। जैसे मान के चलिए गूगल कहता है कि हमको अभी पैसे की ज़रूरत है, कोई हमको पैसा दे और हमारे कुल, हमारा दो परसेंट का शेयर ले ले। समझ रहे हैं गूगल के पास कितना पैसा है? बहुत हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें काम आती हैं उसमें।